नमस्कार दोस्तों, आज की रेसिपी बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही टेस्टी होने वाली है, क्योंकि ये हेल्दी तो है ही, साथ में ये न्यूट्रिशन से भरपूर है और आपको ये बहुत ही पसंद आने वाली। इतनी लाजवाब ये रेसिपी है कि इसके आगे कीमा आलू भी फेल है। बहुत ही टेस्टी लगती है। बनाना शुरू करते हैं। बनाना शुरू करने से पहले आप लोगों को एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मैं हूँ कल्पना और DABIS KITCHEN में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। या तो यहाँ मैंने चार से पाँच हरी मिर्ची ली है, जिसे बारीक बारीक चॉप कर लिया है। और आप देख सकते हैं कि मैंने तीखी वाली मिर्ची नहीं ली है, ये नॉर्मल मिर्ची है, उसे आपको इस तरह से बारीक चॉप करके ले लेना है। अब साथ ही मैंने यहाँ दो इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, उसे भी इसी तरह से बारीक कट करके ले लिया है। तो फ्रेंड्स, अदरक और हरी मिर्ची से हम ये रेसिपी बना रहे हैं, इसमें हम गार्लिक और ऑनियन का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करने वाले। बहुत ही टेस्टी लगती है और ये किससे बनती है तो आप देख ही सकते हैं। यहाँ मैंने masoor ki dal को रात में ही सोक करके रख लिया था। साथ ही मैंने आलू को छील के तैयार कर लिया है, तो बहुत ही अच्छे से सोक हो जाती है अगर आप इसको रात भर ओवरनाइट रख के भिगोते हैं। तो गाइज़, रेसिपी को बनाने के लिए चलते हैं आगे की प्रोसेस में। तो रख लीजिए एक कढ़ाई, डाल दीजिए दो टेबल स्पून उसमें ऑयल और इसे अच्छे से गर्म होने दीजिए। ठंडी कढ़ाई में कभी भी तेल डालें तो उसे गर्म होने का टाइम ज़रूर दें। अब डाल दीजिए दो चम्मच इसमें खड़ा धनिया, एक चम्मच हरी सौंफ, एक चम्मच यहाँ मैं डाल रही हूँ जीरा और अच्छे से इन्हें भून जाने दीजिए। उसके बाद इसमें डाल दीजिए थोड़ी सी काली मिर्ची की मात्रा यहाँ ज़्यादा डलती है। वेजिटेरियन खाने में काली मिर्ची का स्वाद बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। दालचीनी डाल दीजिए और हरी इलायची दो से तीन इसमें डाल दीजिए। उन्हें अच्छे से रोस्ट कर लीजिए और इस मसाले को निकाल लीजिए एक बाउल में। तो गाइस चलिए इसे निकाल लेते हैं एक बाउल में। और इसके बाद भी इसमें बहुत सारी चीज़ें जाने वाली है, क्योंकि ये मसाला जो है इस रेसिपी की जान है। इसे बनाने में इस मसाले का जो स्वाद आता है ना, वो आप किसी भी रेसिपी में बनाइए बिल्कुल भी नहीं आने वाला है। इसका स्वाद अपने आप में ही एक डिफरेंट टेस्ट है। अब डाल दीजिए हींग। हींग जो है बहुत ही ज़बरदस्त लगती है। उसके बाद डाल देना है आपको एक चम्मच नमक, थोड़े से हरे धनिए की लीव्स और साथ में अब डालने वाली हूँ मैं इसके अंदर दही। तो यहाँ मैंने पाँच से छः चम्मच के बराबर इसमें दही लिया है। अब इस मसाले को थोड़ा ठंडा होने के बाद आपको एक बाउल में आ, मिक्सर बाउल में शिफ्ट कर लेना है और उसे अच्छे से फाइन पेस्ट बना के तैयार कर लेना है। जो पेस्ट बन के तैयार होगा वो इस रेसिपी की जान है। अब यहाँ जो हमने आलू लिया है उससे इस तरह से।
आठ भाग कर लेंगे। तो गाइस इस तरह से देखिए मैंने इसके आठ भाग कर लिए, यानी कि बड़े बड़े कट करके तैयार कर लिए। सभी आलू को हम इसी तरह से कट करके तैयार कर लेंगे और इसके बाद इन्हें निकाल लीजिए एक बाउल में। और जब तक हम सब्ज़ी बनाने की तैयारी कर रहे हैं तब तक इन्हें पानी में ही भीगे रहने दीजिए, नहीं तो इनके ऊपर हल्का सा काला कलर हो जाएगा। इन्हें रख लीजिए एक साइड में। अब रख लीजिए एक मोटे तले की कढ़ाई। जी हाँ फ्रेंड्स, थोड़ी सी मोटे तले की कढ़ाई रखिएगा, इससे जब हम ये रेसिपी बनाएंगे तो बहुत ही ज़बरदस्त बनेगी। अब कढ़ाई हमारी गर्म हो रही है, तेल भी अच्छे से गर्म हो गया। इसमें डाल दीजिए एक चम्मच जीरा। जैसा कि मैंने आपको बताया था, तेल और ठंडी कढ़ाई दोनों को अच्छे से गर्म होने के बाद ही उसमें चीज़ें डालिए, नहीं तो एक अजीब सा और कच्चा सा टेस्ट आता है। अदरक डाल दीजिए, हरी मिर्ची डाल दीजिए, इन दोनों को ही अच्छे से सौते कर लीजिए। उसके जब तक ये सौते हो रहे हैं तब तक गाइस हम कर लेते हैं इसके आगे की प्रोसेस। अब हम इसमें डाल देंगे खड़े मसूर की दाल। लगातार चलाते हुए हमें इसे पकाना है। उप्स, लाइट चली गई है। तो गाइस मैं आपको लाइट जाने के कारण मैं फ्रेंड्स आपको इसके बीच का पार्ट नहीं बता पाई, यानी जब मैंने मसूर की दाल डाली वो और उसके बाद उसे अच्छे से भूना, वो भी मैं आपको नहीं बता पाई। जैसे ही मैंने मसूर की दाल डाली थी तो लाइट चली गई। उसे आपको अच्छे से भूनना, इतना पका लेना है कि आप जैसे ही उसे फिफ्टी परसेंट तक आप उसे पका लीजिए। उसके बाद जो मसाला आपने तैयार करके लिया है वो इसमें ऐड कर लीजिए और इसे भी अच्छे से लगातार चलाते हुए पकाना है, यानी कि इसकी भुनाई बिल्कुल भी रुकनी नहीं चाहिए। लगातार आपको इसे भूनते हुए पकाना है। जो इसके अंदर जो दही का जो फ्लेवर है वो हर एक एक पार्ट में अंदर तक चला जाएगा और मसूर की दाल अपने आप में ही एक न्यूट्रिशन का काम करती है। आप सभी जानते हैं कि ये बहुत ही फ़ायदेमंद रेसिपी है। जब ये फिफ्टी परसेंट पक जाएगी इसके बाद हम इसमें आलू छोड़ देंगे। तो आलू को भी आपको अच्छे से इसी के अंदर मिक्स कर लेना है। आलू मिक्स करने के बाद हम इसमें कुछ गरम मसाले और सूखे मसाले ऐड करने वाले हैं, तो फ्रेंड्स वो भी आप यहाँ पर ज़रूर देखिए, नोट डाउन कीजिए ताकि आपको बनाने में आसानी हो। यहाँ मैं डाल रही हूँ एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और इन सभी को आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। बहुत ही लाजवाब इसका टेस्ट है, आपको ज़रूर पसंद आने वाली। अब इसे आलू तो हमने कच्चे डाले हैं तो इन्हें पकने के लिए इसमें डाल दीजिए थोड़ा सा नमक और अब हम इसमें थोड़ा सा गर्म पानी ऐड करने वाले हैं। जब भी आप कोई भी चीज़ बना रहे हैं तो एक साइड में थोड़ा सा गर्म पानी ज़रूर डालें। जब भी आपको पानी की ज़रूरत लगे तो आप इसमें गर्म पानी ही ऐड करें। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ गर्म पानी का यूज़ कर रही हूँ और दाल पूरी डूब जाए इतना आपको पानी डालना है, क्योंकि ये जो दाल होती है वो पानी पूरी तरह से सोख कर जाती है।
पानी को बहुत अच्छी तरह से ऑब्ज़र्व करती है। अब आपको इसे ढक के पकाना है जब तक कि हमारे आलू अच्छी तरह से सॉफ्ट ना हो जाएं। तो गाइस ध्यान रहे कि आलू आपके टूटने नहीं चाहिए। आलू हमारे बहुत ही अच्छी तरह से रोस्ट हो गए हैं, लग रहा है ना बिल्कुल कीमे आलू के जैसा इसका टेक्सचर। तो गाइस ये वेजिटेरियन कीमा आलू आपको कैसा लगा मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। आलू भी हमारे अच्छे से पक गए हैं, बस ध्यान रहे ये टूटे नहीं। अब रख लीजिए इसके स्वाद को बढ़ाने के लिए एक पैन, तो उसमें मैंने डाल दिया एक चम्मच शुद्ध देसी घी। उसके बाद हम इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे और इसमें ऐड कर लेंगे कुछ किशमिश के दाने। तो क्या गाइस यहाँ मैं किशमिश ऐड कर रही हूँ, इसका जो इससे जो टेस्ट आएगा बहुत ही अमेजिंग आएगा। जब ये जब आप इसे खाएंगे, बाइट लेंगे तो इसमें जो एक छोटी छोटी सी जो किशमिश आएगी तो आपको इससे और भी मज़ा आने वाला है। रोस्ट हो गई हैं, अब इसको डाल देते हैं हम उसी में। तो गाइज़ ये कीमे आलू के अंदर हमने इसे ऐड कर लिया है, यानी कि मसूर आलू में हमने इसे ऐड कर लिया है। आप चाहें तो इसमें अनार के दाने भी ऐड कर सकते हैं, बहुत ही अमेजिंग इसका स्वाद आता है। अब इसके स्वाद को और बढ़ाने के लिए यानी कि हमने मिठास भी दी, अब हम इसमें खटास देंगे यानी कि नींबू। तो यहाँ मैं नो दो नींबू का यूज़ कर रही हूँ और अच्छे से मैंने इसका नींबू का रस बिल्कुल निचोड़ निचोड़ के इसके अंदर डाल दिया है। अब देख सकते इसको, अब जब आप चलाएंगे तो गाइस ध्यान रखिएगा आलू टूटने नहीं चाहिए भाई, खड़े ही रहने चाहिए, बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। तो गाइस रेसिपी हमारी बनके तैयार होगी। कर लेते हैं अब इसकी प्लेटिंग। पास से देख के समझ ही गए हैं बहुत ज़बरदस्त बनी है। मेरे मुंह में तो इसको बनाते बनाते ही पानी आने लगा, मुझसे रुका नहीं जा रहा है। तो गाइज़ मैंने इसके लिए प्लेटिंग की है और आपको ये प्लेटिंग कैसी लगती प्लीज़ प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। अदरक के यहाँ छोटे छोटे बारीक बारीक लच्छे कट करके लिए हैं, नींबू से मैंने इसको गार्निश किया है, पुदीना और हरे धनिया से इसको डेकोरेट किया है। बहुत ही डिफरेंट इसका लुक लग रहा है, मज़ेदार इसकी रे, ये रेसिपी है, आपको बहुत पसंद आने वाली है। इतनी हेल्दी है, हेल्दी भी है, न्यूट्रिशन से भरी भी है, प्रोटीन से भी भरी है ये रेसिपी, आपको ज़रूर पसंद आएगी। प्लीज़ प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। दही से ही कर लीजिए इसको गार्निश।